दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि alpine meadows या बुग्याल किसे कहते हैं? ये कहाँ पाए जाते हैं? alpine meadows या alpine Tundra में जाने पर आपको कौन-कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे और इन ग्रासलैंड की खूबसूरती का राज क्या है? इन बुग्यालों में कौन-कौन से बेशकीमती औषधीय पौधे पाए जाते हैं और इन बुग्यालों में रहने वाले बायोडाइवर्सिटी को किन-किन प्रकार के चैलेंजेस को फेस करना पड़ता है? यदि आपको इन प्रश्नों के उत्तर जानने में दिलचस्पी है तो यह एपिसोड आपके लिए खास होने जा रहा है। alpine meadows, alpine Tundra या फिर बुग्याल उच्च हिमालयी क्षेत्रों में दस हजार से लेकर साढ़े पंद्रह हजार फीट तक की ऊंचाई पर पाए जाने वाले बहुत खूबसूरत घास के मैदानों को कहा जाता है। ये मीडोज नॉर्थ अमेरिका, यूरोप एवं एशिया के उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में Tree line के ठीक ऊपर पनपते हैं। अब आप ये कहेंगे कि Tree line क्या होती है? Tree line मीन्स समुद्र तल से वह अधिकतम ऊंचाई जिस ऊंचाई तक की पूरी दुनिया में पेड़ पाए जाते हैं और उस ऊंचाई के ऊपर पेड़ों की प्रजातियां नहीं पाई जाती। जाड़े के दिनों में ये मीडोज पूरी तरह से बर्फ से ढक जाते हैं, जबकि बसंत ऋतु के बाद वर्षा ऋतु तक इनमें बहुत सुंदर हरी भरी घास के साथ ही सैकड़ों प्रकार के रंग बिरंगे फूल चारों ओर की छटा को अत्यंत मनोहारी बना देते हैं। लेकिन इन alpine meadows की खूबसूरती के साथ ही इनका एक अन्य पक्ष भी है। यहाँ का वेदर एक्सट्रीमली हार्श होता है। अत्यधिक ठंड के साथ ही बर्फीली हवाएं एक सामान्य व्यक्ति का दम उखाड़ देने के लिए पर्याप्त हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन का लेवल बहुत कम होता है, जिस कारण प्रतिवर्ष हजारों की संख्या में ट्रैकर्स एएमएस या एक्यूट माउंटेनियरिंग सिकनेस, हैको यानी हाई एल्टीट्यूड सेरिब्रल एडिमा, हैपो यानी कि हाई एल्टीट्यूड पल्मोनरी एडिमा आदि की चपेट में आ जाते हैं। उनमें से कई लोग तो अपनी जान से भी हाथ धो बैठते हैं। हमारा उद्देश्य आपको डराना बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन जब भी आप इन उच्च हिमालयी क्षेत्रों की ओर जाएं तो उसके पहले अपना प्रॉपर मेडिकल चेकअप करवा लें एवं डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन्स को अवश्य साथ लेकर जाएं और हाँ, अपने साथ गाइड को हो सके तो अवश्य लेकर जाएं। कभी भी एक दिन में अत्यधिक ऊंचाई पर पहुंचने का प्रयास बिल्कुल ना करें। धीरे-धीरे स्वयं को एक्लेमेटाइज करते हुए ऊपर चढ़ें।
आज की हमारी बातचीत स्पेसिफिक है हिमालयन मीडोज पर। ये alpine Himalayan meadows eastern Himalayas और वेस्टर्न हिमालयन मीडोज में डिवाइडेड हैं, जिसमें से ईस्टर्न हिमालयन मीडोज भारत में स्थित दो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में से एक है, जिनमें से दूसरा बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट भारत के साउथ वेस्ट में स्थित पश्चिमी घाट या वेस्टर्न घाट्स हैं। बात करते हैं वेस्टर्न हिमालयन alpine meadows या Bugyals की। वेस्टर्न हिमालयन एल्पाइन श्रब या मीडोज नेपाल, भारत एवं तिब्बत तक फैले हैं। ये बुग्याल नेपाल की काली गंडकी नदी से लेकर पश्चिम में सतलज नदी एवं साउथ वेस्ट तिब्बत तक लगभग सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हुए हैं। इनमें से सबसे सुंदर तथा विशालकाय बुग्याल उत्तराखंड एवं हिमाचल प्रदेश में पड़ते हैं। इन बुग्यालों के निचले हिस्सों में सफेद बुरांस एवं भोजपत्र ही अंतिम ट्री स्पीसीज होती हैं, जबकि अन्य श्रब्स जैसे पॉलीगोनम, मोरिना, प्रीमुला, पोटेंटिला, सोसोरिया आदि स्पीसीज भी इन बुग्यालों के निचले हिस्सों में पाई जाती हैं, जबकि इनके उच्च ढलानों में कई बेशकीमती मेडिसिनल प्लांट्स पाए जाते हैं, जैसे कि हत्थाजड़ी, कुटकी, गंधरायणी, काला जीरा, वन अजवाइन, सीबकथॉर्न या हिपोपी की प्रजातियां, एफिड्रा, जूनिपर या जूनिपेरस इंडिका तथा बर्बेरिस आदि सैकड़ों औषधीय पौधों की खान हिमालय का यही क्षेत्र है। बुग्यालों की इसी खासियत के कारण रामायण में इन क्षेत्रों को संजीवनी बूटी की भूमि भी कहा गया है। यदि हम फौना की बात करें तो यही वह क्षेत्र है जहां विश्व के कुछ दुर्लभ जीव जंतु पाए जाते हैं, जैसे कि स्नो लेपर्ड या हिमालयी तेंदुआ, हिमालयन ब्लू सीप या भरल, Himalayan thar, Himalayan musk deer या कस्तूरी मृग, मोनाल, ट्रेगोपान, सेटायर ट्रेगोपान और वेस्टर्न ट्रेगोपान तथा हिमालयन सीरोच। और हाँ, wildlife की इन स्पीसीज को आप अन्यत्र कहीं भी नहीं देख पाएंगे। बुग्याली इकोसिस्टम के संरक्षण के लिए सरकार ने भी बहुत सारे कार्य किए हैं। इनमें से प्रमुख हैं कई सारे नेशनल पार्क्स और wildlife सेंचुरीज की स्थापना, जैसे कि उत्तराखंड में Nanda Devi national park, valley of flowers national park, Kedarnath wildlife sanctuary, Gangotri national park, Askot wildlife sanctuary, Govind Pashu Vihar wildlife sanctuary, ये सब उत्तराखंड में हैं। इसके अलावा Lippa Asrang wildlife sanctuary, Sangla wildlife sanctuary जो कि हिमाचल प्रदेश में पड़ती हैं।
वहीं नेपाल सरकार ने भी कई सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स की स्थापना की है, जैसे कि ढोरपाटन रिजर्व, शे फोक्सुंदो नेशनल पार्क। इसके साथ ही अन्नपूर्णा कंजर्वेशन रिजर्व का गठन कर लोगों को एल्पाइन इकोसिस्टम के प्रति जागरूक करने का कार्य किया है। एक और तथ्य जो हमें जानना आवश्यक है वह है कि इन सभी फ्लोरा और फौना के लिए मेन चैलेंजेस क्या हैं। बुग्यालों की ओर मनुष्य का फुटफॉल अचानक से बढ़ जाना, हमारे द्वारा लाखों की संख्या में अपने मवेशियों एवं भेड़ बकरियों को बुग्यालों में चराना तथा हमारी असंतुलित हरकतों के कारण ग्लोबल वार्मिंग का बढ़ना इन बुग्यालयों के पूरे इकोसिस्टम के लिए विगत कुछ दशकों में एक बहुत बड़ा खतरा बनकर उभरा है। यदि हमें प्रकृति की इन महान धरोहरों को बचाकर रखना है तो हमें बुग्यालों पर पड़ रहे अतिरिक्त मानव दबाव को कम करना होगा तथा साथ ही लोगों को बुग्यालों की अत्यधिक संवेदनशील प्रकृति से अवगत कराना होगा, तभी बुग्यालों का यह इकोसिस्टम सांस ले पाएगा, वरना इसके विनाश के लिए हम स्वयं को ही कटघरे में खड़ा पाएंगे। हमारी इन बातों पर अवश्य गौर कीजिएगा। जय हिंद।